अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। तो कल हमने जो है, हमने जो परसों पढ़ा था मंडे के दिन, हमने पढ़ा था ह्यूमंस के बारे में, ठीक है, ह्यूमंस मैमल्स था। तो आप लोगों को यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिया है, ठीक है, जो आपके जो है प्रीवियस स्टडी से रिलेटेड है, तो आप लोगों को ये ज़रूर आएगा। तो सब लोग अपने अपने बुक्स पर जो है टिक कर लेना। ये मैं नहीं करूँगा, आप खुद करेंगे, मैं सिर्फ समझा दूंगा कि करना क्या है, ठीक है। Most mammals have dash two limbs, four limbs, six limbs. ज़्यादातर मैमल्स पता है आप लोगों को जो फीड करता है, जो अपने बच्चे को ब्रीड करवाता है, ठीक है, ब्रीडिंग करवाता है, या अपने बच्चे को क्या देता है, मिल्क देता है, फीडिंग मिल्क फीड करता है, या बच्चा पैदा करता है, ठीक है, और मेमोरी ग्लैंड रहता है। मैमल्स की जो है दो लिम्स रहता है, चार लिम्स रहता है, छह लिम्स रहता है, इन तीनों में से एक को टिक करना है। टर्टल्स, पेंगुइन्स, फ्रॉग्स, यहाँ पे तीन दिया हुआ है आप लोगों को। Use four paddle like limbs to push water back and to swim. इन तीनों में से कौन सा जो है अपना चार पैडल लाइक लिम्ब जो है, पैडल लाइक लिम्ब मैंने समझाया था आप लोगों को, ठीक है, पैडल लाइक लिम्ब जो है यूज करता है अपने स्विमिंग के लिए ताकि वो वाटर को पुश करके वो खुद आगे निकल सके। तो इन तीनों में से कौन सा आएगा उसको टिक करना है। नेक्स्ट देखिए, the emu crow hen is a flightless bird. इन तीनों में से कौन सा जो है नहीं उड़ सकता, कौन सा बर्ड जो है फ्लाइटलेस बर्ड है। ये सब आपको करके कॉपीज बुक्स पे करके बुक की मुझे इसी वाले जो है पोर्शन की मुझे एक स्क्रीनशॉट सब भेजेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट देखिए, ये आपके होमवर्क के पोर्शन होगा। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है माइग्रेशन इन एनिमल्स, यानी एनिमल के अंदर माइग्रेशन कैसे होता है। माइग्रेशन का मतलब है किसी अपने जगह को छोड़ के दूसरे जगह चले जाना। Some animals move great distance at certain time of the year. कुछ एनिमल ऐसे होता है जो किसी साल में किस अपने जगह जो एक बहुत बड़ा डिस्टेंस जो है वो कवर कर लेता है, किसी दूसरे दूर जगह क्या करते जाता है, वो चला जाता है। The mass movement of animals from one place to another is known as migrations. बहुत सारे एनिमल्स, मास का मतलब है बहुत सारा गुच्छे में, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल बहुत सारा जब एनिमल जब मूव करता है अपने जगह से किसी दूसरे जगह, ठीक है, उसी को क्या कहता है, माइग्रेशन कहता है। Animals migrate to escape harsh harsh weather. Animal जो है यानी वो लोग माइग्रेशन आखिर करता ही क्यों है, ज़रूरत क्यों पड़ता है उनको माइग्रेशन करने की? अगर ये क्वेश्चन आए तो उनको इसलिए ज़रूरत पड़ता है क्योंकि कुछ एनिमल जो है अपने जो नॉर्मल पहला वाला जो उसका हैबिटेट था, जो जगह था, उसमें जो है वो प्रॉपरली जो है अच्छे से सर्वाइव नहीं कर पाता, अपना ब्रीडिंग नहीं कर पाते, ठीक है, अपने बच्चे को फीड नहीं कर पाते, यानी उनको खाना नहीं मिलता अच्छे से, तो इसलिए उनको जो है माइग्रेशन करके किसी दूसरे जगह जाना पड़ता है जहाँ सूटेबल हो, ठीक है। एनिमल माइग्रेट करता है टू एस्केप हार्श वेदर, ताकि उसको जो है सख्त या जो फॉर एग्जांपल उसके जो पहले वाला हैबिटेट है, जब उसके अंदर उस, उस हैबिटेट में जो है वेदर बहुत ही सख्त हो जाता है, कोल्ड हो जाता है, या फॉर एग्जांपल ले लो आप, तो वो क्या करने लगता है, स्केप करके किसी हॉट जगह पे जाके रहने लगता है। यही होता है migration. To search for food, और वो किस लिए करता है, अपने खाने की तलाश में चला जाता है। And to reach their breeding ground, और वो अपने जो है ब्रीडिंग ग्राउंड की तलाश में चला जाता है, ठीक है। ब्रीडिंग ग्राउंड यानी मैंने समझाया था ना ब्रीडिंग आप लोगों को पहले वाले लेक्चर में, ठीक है। Some birds like stork and mallard duck uh, from other countries visit India uh, every winter. हमने कहा जो हम अभी पढ़ रहा है कि कुछ एनिमल्स की माइग्रेशन, ठीक है। और क्या होता है, बहुत सारा बर्ड, सम बर्ड, कुछ बर्ड्स क्या करता है, स्टॉक लाइक, ये स्टॉक जो है एक बर्ड होता है जो नेक, ब्लैक नेक के नहीं होता, उनकी उसी की तरह होता है, लॉन्ग उसके जो लेग्स रहता है उसका, ठीक है, बीक्स बहुत बड़ा रहता है। एंड मलर डग, ये भी एक डग होता है, ये जो है इमर्स होता करता है, यानी पार्शियली वाटर में रहता है ज्यादातर, ठीक है, पार्शियली वाटर, और ज्यादातर ये घूमते बैठता है अपने अराउंड, ठीक है, वाटर के अराउंड। ये जो है बर्ड्स क्या करता है दूसरे कंट्रीज के, लेकिन इंडिया एशिया में भी रहता है, अफ्रीका, इन सारे जगहों में रहता है, ठीक है। उन जगहों से आके फॉर एग्जांपल एशिया जो बाहर के जो कंट्री होता है लाइक अफ्रीका फॉर एग्जांपल, ठीक है, उनसे आके कहाँ इंडिया में आके रहता है, कब, विंटर सीजन में, ठीक है। विंटर में ये ये बर्ड्स क्या करता है, अपना जो है हैबिटेट बाहर के कंट्रीज के, ठीक है, अपने हैबिटेट छोड़ के इंडिया में सेटल होने आता है। नेक्स्ट देखिए, migratory fish like eel, eel spend their life in river. For example eels एक फिश के टाइप होता है जो बहुत ही स्मूथ होता है। Spend their life in river, ज्यादा वो अपना लाइफ जो है कहाँ पे स्पेंड करता है, अप, अपना पूरा लाइफ जो है वो रिवर में गुजारता है। लेकिन देखिए, they travel from the river to the sea to lay egg, lay eggs. लेकिन वो क्या करते हैं, जैसे ही उसको एग्स ले करना होता है, अंडा देना होता है, वो कहाँ चला आता है, सी के अंदर माइग्रेट करके चला आता, ठीक है। When the eggs hatch, इसके बाद जैसे ही उस ईल्स का जो है एच एक्स जो है हैच होता है, हैच का मतलब होता है टूट जाना, ठीक है। जब उस टूटने के बाद वहां से क्या निकलेगा, बच्चा निकलेगा। The parent eels die, इसके बाद वो पेरेंट ईल क्या हो जाता है, मर जाता है, डाई हो जाता है, जैसे उसका बच्चे का जन्म हुआ, वो उसका पेरेंट्स क्या हो जाएगा, मर जाएगा, याद रखेंगे सब। And the young one travel back to the river and इसके बाद फिर से उसका बच्चा कहाँ चला जाता है, रिवर के अंदर फिर दोबारा चला जाता है। From where the parent had started their journey, जहां से उसके पेरेंट ने अपना जो है लाइफ जो है स्टार्ट किया था, वो भी अपना लाइफ स्टार्ट करने कहाँ चला जाता है, रिवर्स में चला जाता है, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, आज हम यहीं पे रखेंगे, ठीक है, अपने टॉपिक्स को यहीं पे रखेंगे। और लास्ट में मैं आप लोगों को कुछ डायग्राम्स जो है बनाने के लिए पिक्चर्स दूंगी, ठीक है। उन पिक्चर्स को आपको अपने कॉपीज पे अच्छे से बनाना है। ओके, कल हम इंशाल्लाह फिर मिलेंगे, तब तक के लिए खुदा हाफिज़ and best of luck students. Please अच्छे से घर पे पढ़ें और अपने होमवर्क्स को अच्छे से कंप्लीट करें। Okay, thank you so much.
तो आप यहाँ पे देखिए, सबसे पहले आपको मलर डक का डायग्राम दिया है, इसको कॉपी पे भी बनाना है। नेक्स्ट आपका आता है स्टॉक। देखिए ये होता है स्टॉक, इसका लेग देखिए कितना बड़ा बड़ा है, ठीक है, इसका बीक भी बड़ा होता है। और ये होता है ईल, ईल जो है बहुत ही सॉफ्ट रहता है। इन सबको जो है अपने कॉपीज पे बनाना होता है, ठीक है, बनाना भी है। नेक्स्ट आपका होमवर्क।